तो भाइयों आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं कि Instagram एप्लीकेशन यदि आपके मोबाइल फ़ोन में वर्क नहीं कर रहा है या भाइयों Instagram ऐप आपके मोबाइल फ़ोन में ओपन नहीं हो रहा है, मतलब कि यदि इस तरीके की प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रही है तो यार प्लीज़ इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए एंड तक ज़रूर देख लेना। चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट और आपको बताते हैं कि इस प्रॉब्लम को आप कैसे फिक्स करोगे। तो भाइयों सबसे पहले नंबर पर आपको करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। तो भाइयों सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च बार में टाइप करना है ऐप। जैसे ही आप ऐप लिखकर सर्च करोगे आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। भाइयों जो तरीके मैं यहाँ पर मतलब कि एंड्रॉयड में अप्लाई कर रहा हूँ, इन्हीं तरीके को यदि आप अपने iOS मतलब आईफोन में अप्लाई करोगे तो भी आपकी ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। तो भाइयों जैसे ही मैंने यहाँ पर ऐप सर्च कर दिया, ऐप सर्च करने के बाद सिंपली यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन आ जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैनेज ऐप्स का ऑप्शन है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप मैनेज ऐप्स के ऑप्शन पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप कर देना है Instagram। जैसे ही आप Instagram लिखकर सर्च करोगे यहाँ पर Instagram आ जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा क्लियर डेटा, आपको इस पर क्लिक करना है। एंड भाइयों यहाँ पर एक क्लियर कैच के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लियर कैच के ऑप्शन पर क्लिक करोगे उसके बाद आपको ओके के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है एंड यहाँ से बैक चले जाना है। एंड यहाँ पर अब आपको Instagram को ओपन करके चेक कर लेना है, तो Instagram प्रॉपरली वर्क करने लगेगा। एंड भाई यदि ओपन नहीं होता था तो ओपन भी होने लगेगा। यदि कोई भी प्रॉब्लम आती थी वो भाइयों फिक्स हो जाएगी। ये सॉल्व नहीं होती है तब आपको दूसरे तरीके को अप्लाई करना है। दूसरा तरीका क्या है भाइयों, यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फ़ोन के प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है Instagram। जैसे ही आप Instagram टाइप करके सर्च करते हो यहाँ पर आपको इस तरीके से Instagram दिख जाएगा। आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है, यहाँ पर ये लिखा हुआ है you are a beta tester, उसके ऊपर यहाँ पर ये लिखा हुआ है भाइयों ओपन का ऑप्शन। आपको यहाँ पर अपडेट का ऑप्शन शो होगा तो आपको Instagram को तुरंत अपडेट कर लेना है। यदि भाइयों Instagram पर अपडेट का ऑप्शन शो नहीं होता है तो आपको अब नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। ये जो यहाँ पर लिखा हुआ है you are a beta tester, आपके मोबाइल फ़ोन में लिखा होगा ज्वाइन अ बीटा वर्जन। तो सिंपली यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है लीव, आपके मोबाइल फ़ोन में ज्वाइन का ऑप्शन होगा, आपको तुरंत ज्वाइन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको 15-20 मिनट वेट करना है, फिर से आपको प्ले स्टोर ओपन करना है। एंड यहाँ पर फिर से आपको सर्च बार में टाइप करना है Instagram। जैसे ही आप टाइप करके सर्च करते हो यहाँ पर Instagram आ जाएगा, यहाँ पर साइड में बीटा लिखकर आ जाएगा। जैसे ही बीटा लिखकर आता है तो भाइयों यहाँ पर आपके मोबाइल फ़ोन में अपडेट का ऑप्शन आ जाएगा। तो भाइयों यदि अपडेट का ऑप्शन नहीं आता है तो आपको थोड़ा और वेट करना है। जैसे ही यहाँ पर कोई भी अपडेट का ऑप्शन आता है आपको तुरंत अपडेट कर लेना है। जैसे ही आप इंस्टाग्राम को अपडेट कर लोगे तो भाइयों आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। यदि प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको 1-2 दिनों तक लगातार यहाँ पर अपडेट करते रहना है, तो एक प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। एंड भाइयों ये हो गया दूसरा तरीका। अब आपको अगला तरीका क्या अप्लाई करना है, यदि इन सभी तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो भाइयों उसके लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है एक बार फिर से। एंड भाइयों यहाँ पर ये अबाउट फ़ोन लिखा हुआ है, तो यदि यहाँ पर आपके मोबाइल फ़ोन में कोई न्यू अपडेट आया हुआ है तो भाइयों आपको उसको तुरंत अपडेट कर लेना है। अपडेट करने से होगा क्या कि आपकी जो इस तरीके की प्रॉब्लम आती रहती हैं किसी भी एप्लीकेशन में सॉल्व हो जाएंगी। क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि आपके मोबाइल फ़ोन की वजह से भी इस तरीके की प्रॉब्लम आती हैं कि कोई एप्लीकेशन वर्क नहीं करता या फिर कोई एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रहा हो। तो भाइयों इस तरीके को भी आप यूज कर लेना। यदि इन सभी तरीके को अप्लाई करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो भाइयों आपको एक बार अपने मोबाइल फ़ोन को रिस्टार्ट कर देना चाहिए, मतलब कि रिस्टार्ट या फिर रिबूट कर देना चाहिए। इतना करने के बाद आपकी ये प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी। तो भाइयों इन सभी तरीकों को आप अप्लाई करने के बाद मुझे बताना कि आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हुई या फिर नहीं। तो भाइयों बस यही तरीके हैं इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के। और जो मतलब कि सबसे आसान सा तरीका है कि आपको प्ले स्टोर में जाके इंस्टाग्राम को बस अपडेट करते रहना है, आपकी ये प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी। और जो मैंने आपको तरीके बताए इन सभी तरीके को अप्लाई भी करते रहना है। तो यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, इस वीडियो को लाइक करना। तो यार तब तक के लिए बाय।